नमस्कार दोस्त नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सभी प्रसन्न होंगे और लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor PSM PG college, geography department, Kannauj, आपका स्वागत करता हूँ अपने चैनल LearnGeography में। मित्रों, हमने इससे पहले बात की थी, सूर्य तप की बात की थी, उसमें हमने काफ़ी टॉपिकों की चर्चा की थी और ऊष्मा बजट पर भी हमने चर्चा की थी। आज हम बात करते हैं वायु के तापमान की, या यानी कि वायुमंडल में जो तापमान से संबंधित है वो क्या-क्या चीज़ें हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक की। सबसे पहले तो मित्रों हम ये जान लेते हैं कि ऊष्मा तथा तापमान में अंतर होता है, क्योंकि सामान्य अगर व्यक्ति की बात करें तो वो ऊष्मा और तापमान में एक ही चीज़ समझता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। देख लेते हैं हम कि ऊष्मा और तापमान में क्या अंतर होता है। ऊष्मा वास्तव में ऊर्जा का एक रूप है जो वस्तुओं को गर्म करती है, अर्थात ऊष्मा से ऊर्जा की मात्रा का बोध होता है, जबकि तापमान यह है कि कोई पदार्थ कितना गर्म या ठंडा है। इस प्रकार कहा जा सकता है कि ऊष्मा कारण है एवं तापमान उसका प्रभाव है। जैसे एक गिलास एवं एक बाल्टी पानी का तापमान एक समान होने पर भी एक बाल्टी पानी में एक गिलास पानी की तुलना में अधिक ऊष्मा हो सकती है। कहने का अर्थ ये है कि कोई पदार्थ में कितनी ऊर्जा है, उसकी मात्रा जो है वह ऊष्मा है, और ऊर्जा की माप को हम तापमान कह सकते हैं। आगे देखते हैं हम मरुस्थलीय भागों में मरुस्थलीय भागों में वायुमंडल में जलवाष्प की कमी होने के कारण ही रात्रि का तापमान काफ़ी नीचे हो जाता है, क्योंकि ऐसी अवस्था में पार्थिव विकिरण द्वारा तापमान आसानी से शून्य में चला जाता है। आपको पता है कि जो तापमान है वह मरुस्थलीय भागों में अधिक होता है, लेकिन आर्द्रता की कमी होती है, इसी कारण से वहाँ पर बादल भी नहीं बनते हैं। तो जो पार्थिव विकिरण होता है, अर्थात जो पृथ्वी से विकिरण होता है दीर्घ तरंगों के रूप में, वह आसानी से बिना रोक टोक के अंतरिक्ष में चला जाता है, जिससे मरुस्थलीय भागों का जो टेम्परेचर है, धरातलीय भागों का जो टेम्परेचर है, रात में बहुत अधिक नीचे हो जाता है। और इसके विपरीत दिन के समय बादल ना होने की वजह से सीधे सूर्य तप धरातल पर आता है लघु तरंगों के रूप में, जिससे वह बहुत ही अधिक मात्रा में गर्म करता है। आगे देखते हैं, ऊंचाई के साथ साथ आने ऊंचाई के साथ साथ आने वाला जिसे हम लघु तरंग कहते हैं एवं बाहिर्गामी जिसे पार्थिव विकिरण कहते हैं, दोनों ही विकिरण बढ़ता जाता है, ठीक है। तथा उच्च पर्वतों को पृथ्वी की को विकिरण खिड़की कहा जाता है। यह क्वेश्चन मित्रों आ चुका है कि किसे पृथ्वी की विकिरण खिड़की कहा जाता है, तो पर्वतों को कहा जाता है, उच्च पर्वतीय भागों को, ठीक है। पृथ्वी दोपहर को 12 बजे अधिकतम सौर्य ऊर्जा प्राप्त करती है, परंतु उच्चतम तापमान 12 बजे न होकर के 2 बजे दिन में होता है। यानी सबसे अधिक अगर गर्मी की बात करेंगे तो दिन में 2 बजे होती है। क्यों? क्योंकि वायुमंडल से पृथ्वी धीरे धीरे ऊष्मा प्राप्त करती है। इसी प्रकार न्यूनतम तापमान 12 बजे रात्रि में न होकर 4 से 5 बजे के बीच में होता है, ठीक है। आगे देखते हैं, दिन के अधिकतम एवं न्यूनतम तापमान के औसत को औसत दैनिक तापांतर कहते हैं या तापमान कहा जाता है। अर्थात औसत दिन दैनिक ताप बराबर दिन का उच्चतम प्लस दिन का न्यूनतम तापमान बटे दो। अगर औसत दैनिक तापमान की बात करेंगे तो क्या होगा, उच्चतम तापमान दिन का बटे दिन का न्यूनतम तापमान बटा दो बराबर औसत तापमान। आगे देखते हैं, कुछ देशों में औसत दैनिक तापमान निकालने के लिए दिन के प्रत्येक घंटे या अन्य निश्चित समय के तापों का औसत लिया जाता है, ठीक है। एक महीने के प्रतिदिन के उच्च ताप उच्चतम तथा निम्नतम तापमान का औसत क्रमशः औसत मासिक उच्चतम उच्चतम और मासिक और औसत मासिक न्यूनतम तापमान को बदलता है, बतलाता है। इसी प्रकार <clears throat> बारह महीनों के उच्चतम एवं न्यूनतम तापमान के औसत द्वारा क्रमशः औसत वार्षिक उच्चतम एवं औसत वार्षिक न्यून न्यूनतम तापमान ज्ञात किया जा सकता है। यहाँ तापांतर की बात की जा रही है कि एक दिन में उच्चतम तापमान कितना था और न्यूनतम तापमान कितना था, उनका अंतर निकालोगे तो औसत तापांतर निकल आएगा। अगर महीने का निकालोगे कि महीने में उच्चतम तापमान कब था और निम्नतम तापमान कब था, तो आपका मासिक तापांतर निकल आएगा। अगर वर्ष में बात करें तो वर्ष में उच्चतम तापमान कब था, कब था और निम्नतम तापमान कब था, अगर ऐसे आप निकालोगे तो आपको वार्षिक तापांतर मिल जाएगा। आगे देखते हैं हम तापमान के वितरण को प्रभावित करने वाले कारक।
ये देख लेते हैं कौन-कौन से ऐसे कारण हैं या फैक्टर हैं जो तापमान के वितरण को प्रभावित करते हैं। सबसे पहला अक्षांश यानी लैटिट्यूड। भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर तापमान प्रायः कम होता जाता है, ये हमने सूर्य तप में भी देखा था। इसके बावजूद सर्वाधिक तापमान विषुवत रेखा पर नहीं बल्कि उसके कुछ उत्तर एवं दक्षिण में अंकित किया जाता है, यानी कि आयन रेखाएँ। 20 से 40 अक्षांशों के मध्य दोनों गोलार्धों में तापमान सभी सबसे ज़्यादा अंकित किया जाता है, जबकि जो सूर्य है वो साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ नॉर्थ से साढ़े तेईस डिग्री साउथ के मध्य हमेशा गति करता है, ट्रैवल करता है, लेकिन तापमान अधिक नहीं होता है। उसका एक कारण है कि भूमध्य रेखीय क्षेत्र में ऐसे हम मॉडल बनाकर एक समझ सकते हैं। ये मान लीजिए आपकी पृथ्वी है, ये आपका सूर्य है, ठीक है, ये आपकी भूमध्य रेखा है, ये कर्क रेखा है, ये मकर रेखा है। तो सूर्य हमेशा, सूर्य की जो किरणें हैं इस भाग में हमेशा लंबवत पड़ती हैं, तो अत्यधिक तापमान यहाँ पे होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे आर्द्रता भी बहुत ज़्यादा होती है, जिससे यहाँ पे बादलों का निर्माण हो जाता है। बादलों का निर्माण होने से जो आपकी ये किरणें आ रही हैं वे धरातल पर सीधे नहीं पहुँच पाती हैं, उनका रिफ्लेक्शन होता है, क्योंकि हमने देखा था बादलों से 27% जो 27 यूनिट होती हैं वो डायरेक्ट अंतरिक्ष में चली जाती हैं, इसलिए तापमान यहाँ कम प्राप्त होता है। जबकि जो आयन रेखाएँ हैं यहाँ पे तापमान तो अधिक होता है लेकिन आर्द्रता नहीं होती, जिससे यहाँ पे बादलों का निर्माण कम होता है। तो सूर्य की किरणें डायरेक्ट या सीधे धरातल पर पहुँच जाती हैं और अत्यधिक सूर्यताप बता बढ़ा देती हैं। इसीलिए कहा गया है कि जुलाई, जुलाई में अधिकतम तापमान 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर किया होता है। ये मित्रों क्वेश्चन आ चुका है, पीजीटी 2021 में आया था, तो इसे आप ध्यान रखेंगे। आगे देखते हैं, दूसरा है आपका समुद्र तल से ऊंचाई। चूँकि वायुमंडल मुख्यतः नीचे से ऊपर की ओर गर्म होता है, अतः ऊंचाई में वृद्धि के साथ साथ तापमान में कमी आती जाती है। ये हमने वायुमंडल पढ़ते समय भी देखा था कि वायुमंडल में नीचे से ऊपर जाने पर तापमान में गिरावट आती है, विशेषतः क्षोभ मंडल में, जिसे हम सामान्य पतन दर कहते हैं, और यह एक किलोमीटर पर छः दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस होती है। अगला देखते हैं हम स्थल एवं जल, इसे देखते हैं। स्थल खंड सूर्यताप के कारण सागर की अपेक्षा अधिक तेजी से एवं अधिक मात्रा में गर्म हो जाता है। इसी, इसी प्रकार ताप विकिरण के कारण जल की तुलना में स्थल शीघ्र शीतल भी हो जाता है।
इस प्रकार महासागर देर से शीतल एवं देर से गर्म होने के कारण जलवायु को सम बनाने में सहायक होते हैं। महासागरों की अपेक्षा स्थल खंडों पर तापांतर अधिक होता है। जल एवं स्थल के तापमानों में अंतर ग्रीष्म ऋतु की तुलना में शीत ऋतु में अधिक होता है। इसे आप अंडरलाइन कर सकते हैं कि जल एवं स्थल के तापमानों में अंतर ग्रीष्म ऋतु की तुलना में शीत ऋतु में अधिक होता है। इसके बाद अगला है, जल की तुलना में स्थल के शीघ्र गर्म एवं ठंडा होने के कई कारण हैं। यानी अब आपसे ये कह रहा है कि अगर एक तरफ स्थल है, एक तरफ जल है, तो जो स्थलीय भाग है वह शीघ्र गर्म भी होता है, शीघ्र ठंडा भी होता है, जबकि जल देर से गर्म भी होता है और देर से ठंडा भी होता है। इसके कारण क्या हैं, इसे हम देख लेते हैं। कारणों को हम देखते हैं अभी। अब स्थलीय भाग और जलीय भाग में जो तपन का जो अंतर है वो कारण क्या है। पहला है आपका, पहला है आपका स्थल की तुलना में जल सूर्य की किरणें अधिक गहराई तक प्रवेश कर जाती हैं। पहला कारण क्या है कि जो स्थलीय भाग है वहाँ पर सूर्य की किरणें कम गहराई तक प्रवेश कर पाती हैं, जबकि जल में सूर्य किरणें अधिक गहराई तक प्रवेश कर जाती हैं। दूसरा कारण है स्थल की तुलना में जल की विशिष्ट ऊष्मा अधिक होती है, यानी कि जल विशिष्ट ऊष्मा क्या होती है, प्रति जो विशिष्ट ऊष्मा है आपकी, उस विशिष्ट ऊष्मा से आशय है आपका कि एक ग्राम तत्व को एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने, उसका तापमान बढ़ाने के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे हम विशिष्ट ऊष्मा यानी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कहते हैं। तो किसकी होती है, जल की अधिक होती है विशिष्ट ऊष्मा और स्थल की कम होती है। यानी जल को गर्म, एक, एक ग्राम तत्व को गर्म करने के लिए अधिक ऊष्मा की आवश्यकता होती है। अगला है आपका जल में ऊष्मा का स्थानांतरण आसानी से होता रहता है। इसका कारण ये है कि जो जल होता है वो स्थिर नहीं होता है, वह एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रेवल करता रहता है। अर्थात कुछ भाग यदि गर्म हुआ तो वह दूसरी जगह चला जाता है और फिर इसके बाद दूसरा भाग आता है, तो इस प्रकार उसका स्थानांतरण होता रहता है। तो जल स्थल की अपेक्षा तेजी देर में गर्म होता है। अगला है आपका सागरीय भागों में वाष्पीकरण अधिक होने के कारण सूर्यताप की अधिक मात्रा खर्च होती है। जाहिर सी बात है कि सूर्यताप का प्रयोग अगर अधिक होगा तो उसकी ऊष्मा भी अधिक खर्च होगी, तो सागरीय भागों में वाष्पीकरण भी <clears throat> वाष्पीकरण भी अधिक होता है, जिससे वहाँ पर सूर्यताप की अधिक मात्रा खर्च हो जाती है। स्थल की अपेक्षा जल द्वारा सौर विकिरण का परावर्तन अधिक होता है, यानी जो जलीय भाग है वह वाष्पीकरण में भी अपनी ऊर्जा अधिक खर्च होती है सूर्यताप की, और दूसरा वहाँ से रिफ्लेक्शन भी बहुत ज़्यादा होता है। जल जल से रिफ्लेक्शन स्थल की अपेक्षा अधिक होता है, इससे उसे गर्म होने में अधिक टाइम लगता है। <clears throat> इसके बाद अगला कारण है आपके तापमान वितरण को प्रभावित करने वाले कारणों में आपका अगला है महासागरीय जलधाराएँ। जो महासागर हैं वहाँ पर गतियाँ होती रहती हैं, जैसे ज्वार भाटा, सुनामी और आपकी जल धाराएँ प्रवाहित होती रहती हैं। तो गर्म जलधाराएँ समुद्र तटीय क्षेत्र में तापमान को बढ़ाती हैं, जबकि ठंडी जलधाराएँ तापमान को कम करती हैं। आगे आप ओशनोग्राफी में पढ़ेंगे कि निम्न अक्षांशों से उच्च अक्षांशों की ओर चलने वाली जलधाराएँ गर्म होती हैं और उच्च अक्षांश से निम्न अक्षांश की ओर चलने वाली जलधाराएँ ठंडी होती हैं। अतः जब गर्म जलधारा किसी क्षेत्र में पहुँचती है तो वहाँ के तापमान को बढ़ा देती है और ठंडी धारा जिस क्षेत्र में पहुँचती है वहाँ के तापमान को गिरा देती है। इसके बाद है अगला है आपका प्रचलित पवन। ये भी लगभग जलधारा की तरह ही है कि उच्च अक्षांशों से निम्न अक्षांशों की ओर चलने वाली पवन तापमान को कम कर देती है। क्यों? क्योंकि उच्च अक्षांश मतलब ध्रुवीय क्षेत्र, वहाँ से आने वाली हवाएँ ठंडी होती हैं और यदि निम्न अक्षांश से ध्रुवों की ओर जा रही है तो वह तापमान को बढ़ा देगी, क्योंकि निम्न अक्षांश मतलब भूमध्य रेखीय क्षेत्र, ये क्षेत्र गर्म होता है और ये पवनें गर्म क्षेत्र से ठंडे क्षेत्र की ओर चलती हैं। इसी प्रकार हम आगे देखते हैं। आगे है आपका सागरीय भागों से स्थलीय भागों की ओर चलने वाली पवन वहाँ सागरीय प्रभाव लाती है, जिसके कारण तापमान कम हो जाता है। पर्वतों के ऊपरी भाग से आने वाली हवाएँ तापमान को नीचा कर देती हैं। देखो एक दो फैक्टर हैं आपके, फैक्ट हैं कि मान लीजिए आपका ये आपका स्थलीय भाग है, ये आपका जलीय भाग है। तो यदि अगर हवाएँ जल से स्थल की ओर चलेंगी तो ये कैसी होंगी? ये ठंडी होंगी। और यदि स्थल से जल की ओर चलेंगी तो ये गर्म होंगी। ठीक है। इसी प्रकार उसका अगला है कि ये पर्वतीय भाग है यदि, तो पर्वतों के ऊपरी भाग से जो हवाएँ नीचे उतरती हैं, पर्वतों के ऊपरी भाग से आने वाली जो हवाएँ होती हैं वो ताम तापमान को नीचा कर देती हैं। ठीक है। और यदि नीचे से ऊपर जाएँगी तो ये तापमान को बढ़ा देंगी। इसी प्रकार अगला कहा गया है कि चक्रवातों के आगमन के समय तापमान ऊँचा एवं चले जाने के पश्चात अचानक कम हो जाता है। ठीक है।
अगला है आपका ढाल की दिशा। इसमें देखते हैं सूर्य की ओर झुकी ढाल विपरीत दिशा में झुकी ढाल की अपेक्षा अधिक सूर्यताप ग्रहण करती है। यही कारण है कि उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा से उत्तर स्थित अनेक पर्वतीय घाटियों में दक्षिणी ढालों पर मानव बस्तियाँ एवं कृषि कार्य केंद्रित हैं। जैसे हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में ये भी में भी यही स्थिति देखने को मिलती है। जैसे मान लीजिए कि ये आपका पर्वत है, <clears throat> ये आपका सूर्य है, तो सूर्य आपको पता है कि इस दिशा में यानी कि पूर्व से पश्चिम दिशा में ट्रैवल करता है। तो अभी स्थिति ये है, दोपहर के समय इसकी स्थिति ये होती है। तो सूर्य तब कहाँ सबसे अधिक प्राप्त होगा? पर्वतों के दक्षिणी ढालों पर प्राप्त होगा। जाहिर सी बात है उत्तरी ढालों पर कम प्राप्त होगा। यही आपको बताया गया है, ठीक है। इसके बाद है अगला है आपका धरातलीय विशेषताएं। धरातलीय विशेषताओं का मतलब है कि जो धरातल है वहाँ पर क्या चीज़ है। जैसे इसमें कहा गया कि हिमाच्छादित सतह सौरिक विकिरण से अधिक मात्रा में परिवर्तित हो जाने से कम ऊष्मा मिलने से तापमान कम हो जाता है, यानी हिमाच्छादित भागों में तापमान कम होता है, जबकि रेतीली मिट्टी में सौर विकिरण का अधिक अवशोषण होता है। जहाँ हिमाच्छादित भाग प्राप्त सूर्यताप को रिफ्लेक्ट कर देता है या परावर्तित कर देता है, वहीं रेतीली मिट्टी जो होती है उस विकिरण को अवशोषित कर लेती है। तो जाहिर सी बात है कि रेतीली भाग अधिक गर्म हो जाएगी। सौरिक ऊर्जा का हिम 70 से 90 परसेंट भाग रिफ्लेक्ट कर देता है, जबकि घास 14 से सैंतीस, काली मिट्टी 8 से 14, कोणधारी वन 10 परावर्तन कर देती है। वनस्पति से आच्छादित भाग में अधिक ऊष्मा वृक्ष द्वारा प्राप्त जल के कारण वाष्पीकरण में खर्च हो जाती है, जिस कारण सतह का तापमान ऊंचा नहीं हो पाता है। अब आपको यहाँ पे एक बात याद रखनी है, अगर आपसे कभी पूछता है कि सबसे अधिक एल्बिडो, जिसे हमने बताया था आपको कि एल्बिडो क्या होता है, यानी किसी वस्तु पर आने वाली सौरिक विकिरण का कितना भाग परिवर्तित हो जाता है, उसके अनुपात को हम एल्बिडो कहते हैं। तो आपको देखना यह है कि सबसे अधिक एल्बिडो किसका होता है, तो ये होता है आपका बर्फ का, यानी हिम आवरण का या ताज़ी हिम का सबसे अधिक एल्बिडो होता है। और अगर सबसे कम की बात की जाएगी तो सबसे कम जल का होता है। एल्बिडो सबसे अधिक किसका? हिमावरण का <clears throat> और दूसरे नंबर में गहरे बादलों का, जबकि सबसे कम जल का और दूसरे नंबर पे वन का होता है। ठीक है मित्रों, इसके बाद हम अगला फैक्टर है आपका कि सागर से दूरी। स्थलीय एवं सागरीय हवाओं के दैनिक चक्र के कारण तटवर्ती सागरीय भाग एवं तटवर्ती स्थलीय भागों में ऊष्मा का मिश्रण अधिक होने से तापमान संबंधी विभिन्नता कम हो जाती है। यही कारण है कि सागर तटीय क्षेत्रों में दैनिक तापांतर न्यून होता है। सागर तटीय भागों में कैसा होता है? न्यून होता है। मतलब ये आपका स्थल है, ये आपका सागर है, तो जो ये वाला एरिया है आपका, यहाँ पर दैनिक तापांतर कम होता है। परंतु सागर तट से स्थल की ओर बढ़ती दूरी के साथ साथ दैनिक, मासिक और वार्षिक तापांतर अधिक होता चला जाता है। यानी इस सागर से, यानी इस तट से हम जैसे जैसे स्थल की ओर बढ़ेंगे, यहाँ पर दैनिक, मासिक और वार्षिक तापांतर बढ़ जा, बढ़ता जाएगा। क्योंकि ग्रीष्म एवं शरद काल, क्योंकि ग्रीष्म एवं शरद काल के मौसम में तापीय विषमता बढ़ती जाती है। सागरीय जलवायु की प्रमुख विशेषता न्यूनतम दैनिक तापांतर का होना है। ये भी फैक्ट आपको याद रखना है कि जो सागरीय जलवायु की प्रमुख विशेषता क्या है, न्यूनतम दैनिक तापांतर है, जबकि महाद्वीप की क्या है, उच्चतम दैनिक तापांतर होता है। ठीक है। तापमान वितरण को प्रभावित करने वाला अगला कारण है मेघाच्छादनता यानी क्लाउड कवर। आकाश में बादलों वाली रात के समय बादल रहित रात की तुलना में तापमान अधिक रहता है। इसी तरह बादल रहित रात एवं दिन की अपेक्षा बादल सहित रात एवं दिन गर्म होते हैं। अब ऐसा होता क्यों है? ये देखा गया है कि यह स्थिति इसलिए उत्पन्न होती है कि बादल धरातलीय सतह से होने वाली बहिर्गामी दीर्घ तरंग पार्थिव विकिरण को अधिका की अधिकांश मात्रा का अवशोषण कर लेते हैं तथा उसे पुनः धरातल की ओर प्रतिलोमन प्रत्यावर्तन की प्रक्रिया द्वारा यानी काउंटर रेडिएशन द्वारा वापस लौटा देते हैं। इस तरह धरातलीय सतह से ऊष्मा का क्षय अवरुद्ध हो जाता है। इसे आप समझ लीजिए, जैसे एक आपकी पृथ्वी है, यहाँ पे आपके बादल हैं, तो पृथ्वी से जो विकिरण होता है वह दीर्घ तरंगों के रूप में होता है, दीर्घ तरंगों के रूप में होता है। ठीक है। अब बादलों से टकराने के बाद बादल कुछ भाग इस विकिरण का अवशोषित कर लेते हैं और बाकी को इसे वापस कर देते हैं पृथ्वी की ओर। इसे ही हम कहते हैं काउंटर रेडिएशन यानी प्रतिलोम प्रत्यावर्तन कहते हैं। इस कारण से पृथ्वी का जो टेम्परेचर होता है वो बढ़ जाता है। इसीलिए बादलों वाली रात गर्म होती है, बादल रहित वाली रात ठंडी होती है। या कह सकते हैं जिस दिन में, जिस दिन में बादल होंगे वो बादल, आपका जो दिन होगा वो गर्म होगा, और यदि बादल नहीं है तो आपका ठंडा होगा। इसके बाद हम आगे बात करते हैं आपसे।
अभी तक हमने देखा कि ऊष्मा और तापमान में अंतर क्या है और तापमान के वितरण को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं। अब हम देखते हैं तापमान का लंबवत वितरण यानी वर्टिकल। वर्टिकल का मतलब नीचे से ऊपर और ऊपर से नीचे, इसे हम देखते हैं कि ये होता क्या है। वैज्ञानिक पर्यवेक्षणों के आधार पर अब ये तय हो चुका है कि वायुमंडल में धरातल से ऊंचाई पर जाने पर, वायुमंडल में धरातल से ऊंचाई पर जाने पर तापमान में गिरावट आती है। परंतु तापमान की जो गिरावट होती है, तापमान की जो गिरावट होती है वह मौसम, दिन की अवधि तथा स्थिति अनुसार अंतर आता जाता है, ठीक है। और नीचे से ऊपर जाने पर जो तापमान गिरता है उसे हम नॉर्मल लैप्स रेट या सामान्य ताप पतन दर कहते हैं। और वह होती कितनी है? एक हज़ार मीटर पर जाने पर, एक हज़ार मीटर की ऊंचाई पर जाने पर तीन दशमलव छः फ़ारेनहाइट या एक हज़ार मीटर जाने पर छः दशमलव पाँच जीरो यानी कि छः दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस तापमान कम हो जाता है। और आगे भी लिखा गया है, तापमान के इस पतन को सामान्य पतन दर कहते हैं। और सामान्य पतन दर का परिकलन यानी गणना कहाँ से की जाती है? तो धरातलीय सतह के औसत तापमान, धरा यानी पृथ्वी का औसत तापमान कितना है? पंद्रह डिग्री सेल्सियस तथा ग्यारह किलोमीटर की ऊंचाई पर औसत तापमान उनसठ डिग्री सेल्सियस तापमान के आधार पर किया जाता है। कैसे? ग्यारह किलोमीटर की ऊंचाई तक जो कुल तापमान का ह्रास है वो पंद्रह डिग्री सेल्सियस है, यानी कि धरातल का तापमान औसत पंद्रह डिग्री सेल्सियस और ग्यारह किलोमीटर ऊंचाई का तापमान कितना है? माइनस उनसठ है। तो माइनस उनसठ में या उनसठ में पंद्रह, अगर माइनस उनसठ में पंद्रह माइनस करोगे तो ये प्लस हो जाएगा, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाता है, तो चौहत्तर डिग्री सेल्सियस। अब ग्यारह किलोमीटर है तो ग्यारह का बटा कर दिया गया है तो आपका आ गया छः दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस, छः दशमलव सात डिग्री सेल्सियस। अतः एक किलोमीटर पर ताप पतन दर कितना होता है? छः दशमलव पाँच होता है। ठीक है, <clears throat> ठीक है, पात होता है। यह तापमान के अक्षांशीय क्षैतिज पतन दर से दस गुना अधिक होता है। यानी अभी हम आगे क्षैतिज तापमान के क्षैतिज वितरण को देखेंगे तो ये कह रहा है कि क्षैतिज पतन दर जो है उससे एक हज़ार गुना अधिक होता है। परंतु वास्तविक पतन दर, जिसे हम पर्यावरणीय पतन दर भी कहते हैं, आपकी जो वास्तविक पतन दर है उसको और क्या कहते हैं? पर्यावरणीय पतन दर भी कहते हैं, यानी इन्वायरमेंटल लैप्स रेट भी कहते हैं। स्थानिक तथा कालिक परिवर्तन होते रहते हैं, यानी अलग-अलग स्थानों पर और अलग-अलग समय में परिवर्तन होता रहता है।
1.5 से 2 किलोमीटर की ऊंचाई तक निचले क्षोभ मंडल में पतन दर में बार बार परिवर्तन होता है। क्यों होता है? क्योंकि यहीं पर सबसे ज़्यादा गैसें, धूलकण और जलवाष्प की मात्रा होती है, इसलिए क्षोभ मंडल के निचले भाग में पतन दर में परिवर्तन होता रहता है। परंतु ऊपरी क्षोभ मंडल यानी दो किलोमीटर से ऊपर ट्रोपोपाज में पतन दर में कम परिवर्तन होता है, ठीक है। इसके बाद अगला है आपका <clears throat> ग्रीष्म काल में शरद काल से तथा दिन में रात से पतन दर ऊँचा होता है, यानी सर्दियों में पतन दर अधिक होता है और दिन में पतन दर अधिक होता है। क्षोभ मंडल में धरातलीय सतह से ऊंचाई के साथ तापमान में गिरावट से यह प्रमाणित हो जाता है कि वायुमंडल धरातलीय सतह परिचालन, संवहन, विकिरण की प्रक्रियाओं से ऊष्मा प्राप्त करता है और ऊंचाई के साथ तापमान के घटने के निम्न कारण हैं। परिचालन और संवहन और विकिरण यानी कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन के बारे में आपको बताया जा चुका है। <clears throat> अब ऊंचाई के साथ तापमान गिरने के <clears throat> कारण कौन से हैं? पहला है वायुमंडल का निचला भाग पृथ्वी के संपर्क में होने से शीघ्र ऊष्मा प्राप्त कर लेता है तथा ऊष्मा गर्म होने हो लेने के बाद ही संवहन तरंगों से ऊष्मा ऊपर और ऊपर की ओर स्थानांतरित करता है। इस प्रकार वायुमंडल की प्रत्येक ऊपर की परत अपनी निचली परत की अपेक्षा देर में तथा कम मात्रा में ऊष्मा प्राप्त करती है। ठीक है, यानी जो पृथ्वी से जुड़े हुए जुड़ा हुआ वायुमंडल है वह अधिक ऊष्मा प्राप्त करता है और जैसे जैसे ऊपर बढ़ते हैं ऊष्मा कम प्राप्त होती है। <clears throat> अगला है आपका वायुमंडल के निचले भाग में ऊपर स्थित वायु परत के भार अधिक होता है, यानी निचला परत जो होती है ऊपर की परत से भारी होती है तथा ऊपर जाने पर हवा का घनत्व भी कम होता जाता है तथा हवा फैलकर विरल भी हो जाती है। ज्ञातव्य है कि कम घनत्व वाली विरल हवा में ऊष्मा धारण करने की क्षमता कम होती है, यानी कि जो हवा जितनी अधिक घनत्व वाली होगी वह अधिक ऊष्मा धारण करेगी और जो कम होगी वह कम धारण करेगी। यही कारण है कि वायुमंडल की ऊपरी परत यानी बाह्यमंडल में जाने पर तापमान तो बहुत अधिक होता है, लेकिन हम उसे महसूस नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वहाँ की जो पवनें हैं वो कम घनत्व वाली हैं और कम घनत्व वाली पवन कम ऊष्मा प्राप्त करती है। आगे देखते हैं, पार्थिव विकिरण के अवशोषण करने वाले, यानी पार्थिव विकिरण का अवशोषण कौन करता है? धूलिकण, जलवाष्प और गैस का सांद्रण निचले भाग में अधिक होता है।
तथा ऊंचाई के साथ साथ कम होता जाता है। हमने देखा था कि जो वायुमंडल में नाइट्रोजन अठहत्तर परसेंट और आपका जो ऑक्सीजन है वो बीस परसेंट, इक्कीस परसेंट है, वो निचले वायुमंडल में ही है। धूल कण भी आपके निचले वायुमंडल में ही मिलते हैं, जलवाष्प भी निचले वायुमंडल में ही मिलते हैं, जिस कारण पार्थिव विकिरण का अवशोषण भी अधिक होता है, तो जाहिर सी बात है कि तापमान भी अधिक होगा। और जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जाते हैं इनकी मात्रा कम होती जाती है, जिससे वहाँ का टेम्परेचर भी कम रहता है। फलस्वरूप निचले भाग में पार्थिव ऊर्जा का अवशोषण अधिक होने से तापमान अधिक हो जाता है। ऊंचाई के साथ पार्थिव ऊर्जा के घटते अवशोषण के कारण तापमान घटने लगता है। ज्ञातव्य है कि वायुमंडल में ऊंचाई के साथ तापमान घटने की प्रवृत्ति मात्र क्षोभ मंडल तक ही सीमित रहती है, सीमित रहती है। आगे है, क्षोभ मंडल में कतिपय खास दशाओं में कभी-कभी ऊंचाई के साथ तापमान में गिरावट के बजाय तापमान में वृद्धि होने लगती है, अर्थात ठंडी वायु परत के ऊपर गर्म वायु परत की स्थिति हो जाती है और इस दशा को तापीय प्रतिलोमन या इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर कहते हैं। <clears throat> इसका मतलब है कि जैसे ये पृथ्वी है आपकी, ये पृथ्वी है आपकी, और हमें पता है कि तापमान जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं वो गिरता जाता है, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि ऊपर जाने पर तापमान गिरने की बजाय प्लस होने लगता है, यानी बढ़ने लगता है, तो इसे हम कहते हैं थर्मल इन्वर्जन यानी तापीय प्रतिलोमन कहते हैं। ये रहा मित्रों आपके तापमान से संबंधित टॉपिक। हमने अभी इसमें ऊष्मा और तापमान में अंतर की बात की, तापमान के वितरण को प्रभावित करने वाले कारणों की बात की। इसके बाद हमने तापमान के लंबवत वितरण को देखा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे आपसे तापमान के क्षैतिज वितरण की। तब तक के लिए आप हमेशा ऐसे ही पढ़ते रहिए, सीखते रहिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद मित्रों।